आज के इस वीडियो में मैं आपको readymade neck में lining attache करना बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ अपने मेन फैब्रिक को भी कट कर लिया है और लाइनिंग को भी कट कर लिया है। बस हमें यहाँ इतना ध्यान में रखना है कि लाइनिंग में हमें नेक को कट करते समय अपने readymade neck से लगभग हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। और अब हम यहाँ चौक की मदद से readymade neck के बराबर ही लाइनिंग पर देखिए इस तरीके से चौक से निशान लगा लेंगे, जिससे कि हमें नेक को सिलने में आसानी होगी। निशान लगाने के बाद अब हम देखिए इस तरीके से नेक को लाइनिंग पर रखेंगे जहां हमने चौक से निशान लगाया है, और बिल्कुल उसी के बराबर ही रखते हुए हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो हम यहाँ पहले अच्छे तरीके से नेक को लाइनिंग से मिलाते हुए रखेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे, मैं यहाँ मेन फैब्रिक के राइट साइड पर ही सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ हमें बिल्कुल हल्का हल्का फैब्रिक दबाते हुए इस पर सिलाई लगानी है और ये ध्यान में रखना है कि जो हमने चौक से निशान लगाया है बिल्कुल उसी के बराबर हम नेक को रखेंगे और इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे पूरे नेक पर। तो मैं अपने इस चैनल पर सिलाई से रिलेटेड वीडियोस और डिज़ाइनिंग के वीडियोस हमेशा अपलोड करती रहती हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। तो देखिए मैंने यहाँ पूरे नेक पर सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ लाइनिंग को देखिए इस तरीके से पीछे की तरफ कर लेंगे और इसके बाद हमें यहाँ लाइनिंग और मेन फैब्रिक को दोनों को अच्छे से बराबर कर लेना है। दोनों फैब्रिक को अच्छे से बराबर करने के बाद हम यहाँ जैसे लाइनिंग पर सिलाई लगाते हैं पूरे सूट पर, बिल्कुल उसी तरीके से इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए कितने आसान तरीके से जो हमारा नेक है वो बनकर रेडी हो गया है। पीछे की तरफ भी इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी से आई है। आप चाहें तो यहाँ नेक पर आयरन भी कर सकते हैं, जिससे कि जो हमने नेक पर सिलाई लगाई है वो आसानी से बैठ जाए और हमें अपने मेन फैब्रिक और लाइनिंग को सिलने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप भी इस तरीके को यूज़ करके अपने readymade neck में बहुत ही कम टाइम में और आसानी से लाइनिंग को अटैच कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.